नमस्कार। valentine day, प्यार का दिन, और सिर्फ valentine day नहीं, वसंत का जो ये उत्सव चल रहा है, बसंत जिस तरह से चल रहा है, ये आपको यहां शहर में नहीं पता चलेगा। गांव में जाइए तब आपको भारतेंदु याद आएंगे जो कहते हैं बागन में, बेलिन में, हर जगह बसंत खिला हुआ है। सखी आयो बसंत ऋतुन को कंत, चहुंदी सी फूली गई सरसों। बसंत को ऋतुओं का कंत यानी ऋतुओं का राजा कहा गया। और बसंतोत्सव जो है भारत में भी बड़े प्यार से मनाया जाता था। आप अगर पुराना साहित्य पढ़ें, संस्कृत का साहित्य पढ़ें, तो बसंतोत्सव के बारे में बहुत सारी जानकारियां मिलती हैं। और मूलतः यह प्रेम का उत्सव था। हिंदी महीनों की बात करें तो फागुन का महीना चल रहा है, प्रेम का महीना कहा जाता है इसे। इसमें कुछ लोग हैं जो लठ लेकर हर बार निकल आते हैं प्रेम करने वालों को रोकने के लिए, उन पर लाठियां बरसाने के लिए। वो बेचारे हैं, वो ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर दया किया जाना चाहिए। वो ऐसे लोग हैं जिनको उनकी प्रेमिकाओं ने कभी प्यार से छुआ नहीं, जिनको नहीं पता है कि प्रेम में होना क्या होता है। अभागे हैं जिनको कभी किसी का प्रेम नहीं मिला, दुर्भाग्यशाली हैं जिन्होंने कभी अपनी प्रेमिकाओं से डांट नहीं सुनी, झिड़कियां नहीं सुनी, जो कभी अपनी प्रेमिकाओं के आंसू नहीं पोंछ सके, कभी उनकी इच्छाएं पूरी करने के लिए दिन भर पसीना नहीं बहा सके। उन्हें प्रेम का महत्व नहीं समझ में आएगा, वो घृणा पर पलते हैं। लेकिन जो मनुष्य हैं उन्हें पता है प्रेम क्या होता है, कैसे ये आपके जीवन को बदल देता है। और आज मैंने सोचा इतिहास से एक ऐसी ही कहानी आपके लिए लेके आऊं, एक ऐसी अनसुनी कहानी प्रेम की जिसने दोनों के जीवन को बदल के रख दिया था। यह कहानी है Kashmir के आखिरी चक शासक, चक साम्राज्य था वहां पर, युसुफ़ शाह चक और उनकी प्रेमिका जूनी की। जूनी कह रहा हूं इसको habba khatoon के नाम से आमतौर पर जाना जाता है। जूनी युसुफ़ शाह चक अपनी प्रेमिका को बुलाया करता था। जूनी का मतलब हुआ चांद। कहानी कुछ यूं है कि यूसुफ अभी बादशाह नहीं बना था और शौक था उसे शिकार का, सारे राजकुमारों को होता है, तो अपने घोड़े को दौड़ाता हुआ एक दिन चला जा रहा था। अचानक उसे एक बड़ी खूबसूरत और दर्द से भरी आवाज सुनाई दी। रुक के उसने देखा कि झरने के पास एक लड़की रो रही है और गाना गा रही है। रुका तो फिर रुक ही गया। पता किया उसने उस लड़की के बारे में, पता यह चला कि वो एक लकड़हारे की बेटी है।
जो बचपन में एक सूफी संत के पास जाया करती थी, वहां से उसको पढ़ने लिखने का शौक जागा। लेकिन जैसा होता था उस जमाने में, कम उम्र में उसकी शादी कर दी गई। एक ऐसे घर में शादी की गई जहां उसके पढ़ने लिखने गाने की कोई इज्जत नहीं थी। उसको सताया जाता था, परेशान किया जाता था। और वो बेचारी जब पानी भरने के लिए जाती थी या इस तरह के किसी काम से उसको घर से बाहर निकलने की फुर्सत मिलती थी तो वहां पर अपने दर्द भरे नगमे गाया करती थी। युसुफ़ शाह प्रेम में डूब चुका था। उसने पूरी कोशिश की मिलने की, लेकिन शादीशुदा थी तो कैसे मिलते। अंत में हुआ यह कि उनके पति ने उनको तलाक दिया और युसुफ़ शाह चक उन्हें महारानी बनाकर habba khatoon को महल में ले आए। महल में भी लोग उनको कुछ खास पसंद नहीं करते थे, लेकिन अब जब युसुफ़ शाह बादशाह बन गया तो रोक कौन सकता था। दोनों प्रेमी प्रेमिका गाते, शेरो शायरी करते, जंगलों में घूमने निकल जाते। Kashmir की वादियों में वो मोहब्बत पनप रही थी। लेकिन जैसे शीरी फरहाद की कहानी है, जैसे लैला मजनू की कहानी है, जैसे तमाम सारी ऐतिहासिक प्रेम कहानियां हैं, इस प्रेम कहानी को भी अंत तक साथ नहीं जाना था। तो हुआ यह कि मुगल बादशाह अकबर Kashmir पे कब्जा करने के लिए कुछ भी करने को तैयार था। लगातार आक्रमण हुए। युसुफ़ शाह जानता था कि सेना के दम से अकबर जैसे बादशाह का मुकाबला नहीं किया जा सकता। उसने कहा कि हम समझौता कर लेते हैं, मैं आपकी अधीनता भी स्वीकार कर सकता हूं, समझौता कर सकते हैं, और आप ये खून खराबा बंद कर दीजिए। अकबर ने बुलाया कि ठीक है, आगरा आओ हमारे दरबार में, वहां पर बातचीत होगी। युसुफ़ शाह चक उनके कहने पर, उनके आश्वासन पर आगरा गए, लेकिन अकबर ने समझौता करने की जगह, बातचीत करने की जगह युसुफ़ शाह चक को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार करके पटना के पास भेज दिया। वहां कुछ गांवों की जागीरदारी जैसी चीज दे दी और युसुफ़ शाह चक अपने आखिरी सांस तक वहीं रह गए। कुछ दिनों पहले जब मैं पटना गया था तो मैं उस गांव को ढूंढता हुआ गया था। आज भी उस गांव को कश्मीरी चक कहते हैं। वहां पर कब्र है और युसुफ़ शाह ने वहां जो शादी की थी उनके बच्चे अभी भी हैं, उनसे मेरी मुलाकात भी हुई थी। बहुत बाद में शेख अब्दुल्ला जब वहां गए तो शेख अब्दुल्ला ने मेन रोड से गांव तक एक सड़क बनाई, जहां आज भी शेख अब्दुल्ला रोड आपको मिल जाएगा। लेकिन हमारी habba khatoon का क्या हुआ? युसुफ़ शाह चले आए और आप जानते हैं कि घर में कोई खास उनको पसंद तो करता नहीं था, क्योंकि वो किसी बादशाह की बेटी नहीं थी, किसी राजघराने से नहीं आई थी। उनको घर से निकाल दिया गया। habba khatoon लगभग पागल हो गई। वो गलियों में घूमा करती और अपने बनाए गीत गाया करती। लोग उनको कोई सूफी संत जैसा समझते थे। कोई खाने को दे दिया तो खा लिया, पीने को दे दिया तो पी लिया। कहीं सो गई, कहीं रात गुजार दी, सुबह उठी फिर चलना शुरू कर दिया, गाना शुरू कर दिया। एक किंवदंती यह है कि habba khatoon आई थी पटना तक पहुंची थी किसी तरह से। और कहा जाता है कि युसुफ़ शाह चक के बगल में जो उनकी कब्र है, उसके बगल में जो छोटी कब्र है वो habba khatoon की कब्र है। हालांकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये सही नहीं है, habba khatoon की जो डेथ हुई वो Kashmir के अंदर ही डेथ हुई। शेख अब्दुल्ला के ज़माने में habba khatoon की कब्र ढूंढे जाने का दावा हुआ। क्या सच है क्या नहीं, कब्र खोद के अब तो पता भी नहीं किया जा सकता। सच इतना है कि मोहब्बत की वो दीवानी जिन गीतों को गाती थी वो किसी कागज पर तो नहीं लिखे गए, लेकिन लोगों ने अपने दिलों में रख लिया।
मदनो।
और बहुत बाद में जाके उन गीतों को किताब के रूप में या प्रिंट फॉर्म में सामने लाया गया। बाद में उसका दुनिया की तमाम भाषाओं में अनुवाद हुआ। एक मजेदार तथ्य मैं आपको बताता हूं। आप जानते हैं फिल्म इंडस्ट्री जो हमारी है वो उसको इस तरह की कहानियां तो सूट करती ही हैं। habba khatoon पे फिल्म बनाने की कोशिशें शुरू हुई। सबसे पहली जो कोशिश शुरू हुई, महबूब खान साहब ने एक फिल्म प्लान की नाइनटीन सिक्सटीज़ में कि habba khatoon पे हम एक फिल्म बनाएंगे। शूटिंग शुरू हुई, सारा कुछ शुरू हुआ, लेकिन पता नहीं कैसे वो फिल्म डब्बे में बंद हो गई। नाइनटीन एटीज़ में फिर एक बार बी आर चोपड़ा साहब ने habba khatoon पे फिल्म बनाने की कोशिश की। ये भी फिल्म बड़े फैनफेयर के साथ शुरू हुई, बड़े शोर के साथ शुरू हुई, घोषणाएं हो गई, सब कुछ हो गया, लेकिन ये फिल्म भी डब्बे में बंद हो गई। आखिरी कोशिश नाइंटीज़ में की उमराव जान बनाने वाले, जिनको उमराव जान के लिए जाना जाता है, मुजफ्फर अली साहब ने। इस फिल्म में विनोद खन्ना साहब को लिया गया था, इस फिल्म में हेमा मालिनी को लिया गया था, इस फिल्म में डिम्पल कपाड़िया को लिया गया था और जूनी नाम दिया गया था इस फिल्म को, वही जूनी चांद जिससे युसुफ़ शाह चक अपनी प्रेमिका habba khatoon को बुलाया करता था। बहुत शोर हुआ, तस्वीरें सामने आ गईं, शूटिंग शुरू हो गई, लेकिन जैसे हब्बा की कहानी अधूरी रह गई थी, प्रेम कहानी अधूरी रह गई थी हब्बा और युसुफ़ शाह चक की, वैसे ही ये फिल्म भी अधूरी रह गई। तीन बार कोशिशें हुई habba khatoon की जिंदगी पर फिल्म बनाने की, तीनों बार अधूरी रह गई। हालांकि टीवी सीरियल इस नाम से आया था, कश्मीरी में भी सीरियल आया था, वो लोगों ने देखा होगा, लेकिन कभी फिल्म नहीं बन पाई। पता नहीं इसे अपशकुन मानकर आगे कोई निर्माता निर्देशक habba khatoon पे फिल्म बनाने की सोचेगा भी या नहीं। और फिर ऐसे समय में जब नफरत अपने टॉप पर है, जब मुस्लिम होना ही नफरत का सबब कई बार बन जाता है, तो कौन हिम्मत करेगा habba khatoon की कहानी कहने की, कौन हिम्मत करेगा habba khatoon पे फिल्म बनाने की। लेकिन जो प्रेम करते हैं, जो प्रेम को जीते हैं, जिनको ये लगता है कि मोहब्बत जिंदगी की निशानी है। सिर्फ सांस चलने से, सिर्फ लहू बहने से आदमी जिंदा नहीं होता है। उस लहू में जब तक इश्क का नमक नहीं घुलता है, उस सांस में जब तक मोहब्बत की खुशबू नहीं आती है, तब तक आदमी और जानवर के बीच में कोई खास फर्क नहीं रह जाता है। तो जो लठ उठाते हैं उन्हें लठ उठाने दीजिए, जो नफरत पे जीते हैं उन्हें नफरत पे जीने दीजिए, जिन्होंने जहर पीना सीख लिया है उन्हें जहर पीने दीजिए। आप तो अगर जहर भी मिले तो भगवान शिव की तरह नीलकंठ बन जाइए और पार्वती के प्रेम में डूब जाइए। आप तो अगर नफरत भी मिले तो मोहब्बत की ताकत से उसको हल्का कर दीजिए, धीमा कर दीजिए, उस पर मोहब्बत की परत चढ़ा दीजिए। बसंत हो या फिर पतझड़, इश्क इकलौता फूल है जो बारहों महीने मुरझाता नहीं, बशर्ते इसे पालने वाले, इसके जो माली हों वो ईमानदार हों, उनके मन में कोई छल कपट ना हो। दुनिया मोहब्बत करने वालों ने बनाई है, एडम और ईव ने। मोहब्बत करने वाले चलाते रहे हैं और मोहब्बत करने वाले ही इस दुनिया को बचाएंगे। नफरतें आती हैं जाती हैं, मोहब्बतें अमर होती हैं। शुक्रिया।